नमस्कार दोस्त, मैं हूं सीमा और आप देख रहे हो अपना ही चैनल Indronil Roy I R channel पे। दोस्त, अभी तक हम लोगों ने देखा aapki nazron ne samjha में कि दर्श भी यहाँ द्वारिकाधीश पहुँच गया है और उसे पता चलता है कि यहाँ पे एक लड़की नाव में है और वो नाव फंस वो नाव बहुत दूर जा रहा है और वो लड़की इसलिए उतर नहीं रही है क्योंकि उसमें बहुत सारा सामान है, बहुत महंगे सामान है और वो चाहती कि वो सबको बचाए और उसके साथ ही वो आ सके। तभी यहाँ पे बचाने के लिए कूद जाता है दर्श। फिर आज के एपिसोड में आप देखोगे कि दर्श उस नाव पे पहुँच जाता है, उस लड़की को और न, उस उसके पूरे सामान को भी बचा लेता है। फिर वो लड़की दर्श नन्ही से कहता है कि तुम तुम तुमसे ज़्यादा क्या इम्पोर्टेंट है ये सामान, तो सामान के लिए तुम अपनी जान देने के लिए रेडी हो गई थी। तो इसे वो समझाता है पर वो लड़की को समझ नहीं पाती है। वो कहती है कि ये सामान मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट था, ये मेरी बहन के ससुराल ले जाना था, इसलिए मैं इसे संभाल रही थी। फिर आप देखोगे दर्श अपने कुछ एक हाथ में कुछ पहना रहता है, उसे पता करता है कि नाव से वो कितना दूर है। फिर उसे बताता है, वो नाव को चलाने लगता है और चलाते चलाते वो वहाँ पे पहुँच ही जाता है। और ये दर्श उसे समझाता है और उसे कुछ कहता भी है, उसे ज्ञान भी देता है, लेकिन उसे कुछ समझ में आता नहीं है। फिर ये लोग यहाँ से उतर जाते हैं, दर्श तो चला जाता है। फिर इसकी जो नन्ही की जो बहन होती है वो उसे समझाती है कि तुम्हें क्या ज़रूरत है अपनी जान दांव पे लगा कर ये सब बचाने के लिए, इसे जाने देती तो उसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। तो ये कहती है कि नहीं है ना, उन लोग को भी तो पता चलना चाहिए कि हमारे गाँव वाले कितने अच्छे हैं, वो अपनी अपनी ससुराल वाले को क्या कुछ दे रही है। तो ये सारी ये लोग के बीच में बातें होते हैं। फिर ये लोग भी चले जाते हैं। फिर आप देखोगे कि यहाँ पे दूल्हे वाले भी आ जाते हैं पूरे बहुत ढोल नगाड़ा बजा बजा कर। लेकिन यहाँ पे जो दूल्हे की माँ होती है वो थोड़ी लालची होती है, वो पैसा देखकर पैसा उठाने लगती है। तभी आप देखोगे ये लोग आ, सामने आते हैं। तब जो लड़की वाले होते हैं उसके दूल्हे के गले में दस रुपये का नोट का माला पहनाते हैं, जो कि इसकी माँ को पसंद नहीं आता। वो कहते हैं कि ये सब क्या है, दस रुपये का मेरा बेटा पहनेगा तो मेरे गांव वाले क्या सोचेंगे, इसे निकाल के वो किसी और को पहना देता है। फिर आप दूसरी तरफ देखोगे कि यहाँ पे दर्श के दादाजी नौकरों सबसे कहते हैं कि मुझे पता है कि यहाँ पे कुछ मीठा चीज़ बना है, तो मुझे बताओ क्या बना है और मुझे खुशबू आ रही है। लेकिन यहाँ पे जो सर्वेंट होते हैं वो कुछ नहीं बोलते हैं, यहाँ पे वो लोग चुप रहते हैं। लेकिन इसके दादाजी बार बार कुछ ना कुछ बोलते ही रहते हैं। तभी उसकी छोटी बहू आती है, वो कहती है कि आपको ये सब नहीं खाना है। फिर बड़ी बहू भी आ जाती है और बड़ी बहू आके कहती है कि आपको मीठा चीज़ खाना नहीं है तो आपको इस सब से दूर रहना होगा। तभी दादाजी समझ जाते हैं और कहते हैं कि ठीक है मैं कुछ नहीं खा रहा हूँ। तभी वो अपने एक सर्वेंट को बोलते कि चलो मेरे साथ। तो यहाँ पे वो जो उसकी बड़ी बहू होती है वो कहती है कि तुम जाओ और दादाजी का ध्यान रखना, इतना दूर तक वो चलना चाहिए, अगर वो इतना टाइम तक चल लेते हैं तो तुम्हारा कहीं किसी और दुकान में तुम्हारा ट्रांसफ़र कर दूंगा। तो वो कहते हैं हाँ, और यहाँ पे दोनों हंसने लगते हैं क्योंकि दादाजी उतना कर नहीं पाएंगे। फिर आप देखोगे कि जो दर्श की माँ है वो अपनी अपनी छोटी दियादिन से कहती है कि आज आपको हॉस्पिटल जाना था चेकअप करवाने के लिए, तो वो भूल गई रहती है। तो वो कहती है कि भाभी आपको सब कुछ कैसे याद रह जाता है, आप हर एक चीज़ आपको याद रहता है, ये कैसे? तो वो मजाक में कहती है कि तुम्हें पता है ना कि मैं आ, मेरा दुकान मिठाई का था, तो वहाँ पे बादाम बहुत ज़्यादा आता था तो खाती थी। तो वो हंसने लगती है। फिर ये कहती है कि मैं जल्दी प्रार्थना मैं प्रार्थना हमेशा करती हूँ कि तुम्हारा भी कोई एक बच्चा हो जाए, और उसे कहती है कि तुम अब जाओ हॉस्पिटल में चेकअप करवा लो। फिर वो वहाँ से चली जाती है। फिर आप दूसरी तरफ देखोगे कि यहाँ पे जो लड़के वाले होते हैं वो अपनी माँ से कहते हैं कि माँ तुम्हें कहा था ना कि यहाँ पे कुछ भी नौटंकी, यहाँ पे कुछ भी ड्रामा मत करना। तो उसकी माँ कहती है कि मैंने कहाँ कुछ किया, और वैसे भी इस लड़की से लड़की की इतनी उम्र है, शादी करने लायक नहीं है, लेकिन हम लोग करें यही बहुत बड़ी बात है। तो उसकी उसका बेटा कहता है कि माँ हम तुम ये मत भूलो कि ये शादी भी हम लोग मजबूरी में करें, मैं तो ये शादी करना भी नहीं चाहता था, मैं तो इसलिए कर रहा हूँ कि मेरी एक बेटी है उसकी माँ के लिए, उसे भी माँ मिल जाएगी तो अच्छा रहेगा, और मेरी भी कोई उम्र नहीं है शादी करने के लिए। तभी आप देखोगे कि उसकी ही बेटी के पास एक औरत जाती है कुछ बात करने के लिए। तब लड़के के माँ का नज़र पड़ता है तो वो कहती है कि इससे क्या बात करने जा रहे हैं। तो उसके पास जाते हैं और कहते हैं कि ये जो लड़की है ना बहुत अच्छी है, इसको बहुत ज़्यादा संस्कार दिए हैं, ये कुछ बोल नहीं सकती है, बहुत अच्छे से रहती है। तभी यहाँ पे वो लड़की डांस करने लगती है। तब वो औरत मजाक उड़ाते हुए कहती है कि यही संस्कार आप दिए हो। यहाँ पे पूरा डांस वांस की लड़की पूरे मज़े में करने लगती है और नन्ही भी इसका साथ देती है। फिर आप आगे देखोगे कि दर्श अपने भाई से बात कर रहा होता है और उसका भाई दोनों अपने में बात कर रहे होते हैं, क्या पहनना है, क्या ड्रेसअप रखनी है, ये सारी बातें। और फिर आप देखोगे कि यहाँ पे घर पे बहुत अच्छा प्रिपरेशन हो रहा है, डेकोरेशन हो रहा है, यहाँ पे गेस्ट लोग आने वाले, कुछ फंक्शन है इसलिए। तभी दर्श अपने दर्श के भाई जो इसकी माँ होती है वो अपने छोटे बेटे से कहती है कि तुमने दर्श को कॉल किया, उसे बुलाया? तो वो बोलता है नहीं। इसकी माँ हमेशा हर टाइम अपने छोटे बेटे पे गुस्सा करती है, उसे बहुत कम ही बात करती है। तभी इसकी इसकी माँ इसे डांटती है, लेकिन इसके पापा बोलने ही जाते हैं। तभी इसका छोटा बेटा कहता है कि पापा आप रहने दो, माँ तो ऐसी डांटने की वजह से थोड़ा सा बात तो कर लेती है ना मुझसे। फिर ये हो जाता है यहाँ पे। फिर आप देखोगे कि जब शादी के लिए सब लोग रेडी होते हैं, सब लोग बैठते हैं, दूल्हा दुल्हन, तो दुल्हन कहती है कि क्या आपने नन्ही के बारे में कुछ सोचा, वो कहाँ रहेगी? तो वो कहती है कि माँ ने तो मेरी माँ ने तो मना कर दिया है। तो न, वो कहती है कि नंदिनी फिर अब कैसे रहेगी, मुझे तो कुछ सोचना पड़ेगा उसके लिए। और ये दोनों के ये दोनों के लिए शादी होने का रस्म शुरू होता है। तभी एक औरत आती है और कहती है कि रुक जाइए। ये रहा आज का एपिसोड, आपको कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना।